Dr.devil के इस एपिसोड की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। यार इस बंदे के बाद इसकी ग्रैंडपा का कॉल आता है, वो कहते हैं कि ये, ये सब कुछ अभी भी जो तू कर रहा है वो सारा बंद कर दे। उसके बाद अब एपिसोड की स्टार्टिंग होती है। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में उसका पोता मतलब ये बंदा कहता है पर ग्रैंडपा आखिरकार आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, मैं ये सब कुछ क्यों बंद करूँ? उसके बाद उसके ग्रैंडपा कहते हैं कि मुझे नहीं पता, मुझे घंटा भी फर्क नहीं पड़ता, तो क्या कर रहा है, किससे पैसा कमा रहा है, बस ये इनलीगल है, मुझे नहीं, मुझे नहीं पता, तू अभी के अभी ये धंधा बंद कर दे, तेरे पास दो दिन का टाइम है, नहीं तो तेरी कब्र मेरे घर के ठीक सामो साम लगेगी, मैं उस पर फूल तक नहीं चढ़ूंगा, उल्टा पेशाब करूंगा उस पर। उसके बाद उसके ग्रैंडपा फ़ोन काट देते हैं। वो बंदा, वो बंदा पूरी तरीके से शौक में होता है, वो होता है क्या रोक दूँ, रोक दूँ, आखिरकार ऐसे कैसे? वो पूरी तरीके से हैरान होता है। वो कहता है आखिरकार ग्रैंडपा आखिरकार समझ क्यों नहीं रहे यार, इतनी मेहनत लगी है, वो समझ नहीं, उतनी, उन्होंने तो इतनी आसानी से कह दिया कि इस धंधे को बंद कर दे। अरे इससे इतना ज़्यादा पैसा आ रहा है कि जितना हम एक महीने में, जितना हम एक साल में नहीं कमा पाते, उससे एक महीने में हम इस, इस धंधे से कमा रहे हैं। ग्रैंडपा आखिरकार आप क्यों नहीं समझते, मैं आखिरकार इस बात को कैसे एक्सेप्ट कर लूँ कि मैं इसे धन, बंद, धंधा बंद करूँ। उसके बाद अभी सीन आता है ये वोल्टन और हमारे मिस चैंग की तरफ। उसके बाद अभी राइटर की एंट्री होती है। राइटर कहता है कि ये बात जब ये वोल्टन और जब मिस चैंग को पता चली तो उन्होंने हाथों हाथ एक्शन लेना शुरू किया। घर आके उन्होंने कस्टमर मीडिया वगैरह सबको इन्फॉर्म किया कि जो मार्केट में जो पिल आ रही है वो नकली है, उससे साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। इसलिए उन्होंने किसी भी तरीके से करके किसी भी तरीके से उसे थोड़ा बहुत बं-, धंधा थोड़ा मंद किया। पर लेकिन कहते हैं ना मुसीबत तो आती है, पर लेकिन फिर भी उन्होंने, उन्होंने हार नहीं मानी। फिर धीरे धीरे ये बात जब चाइना की गवर्नमेंट को पता चली तो चाइना की गवर्नमेंट ने भी सख्त एक्शन लिया। उसके बाद धीरे धीरे मामला शांत होने लगा। उसके बाद हमें वहाँ कुछ दिनों बाद ओयांग जिंगियो आती है। वो कहती है कि हाँ अब तुम लोग अपना धंधा फिर से शुरू कर सकते हो। ये सुन के मिस चैंग कहती है क्या सच में, क्या तुम सच में सच कह रही हो कि अब हमारी कंपनी टियानशिन ब्यूटी कंपनी फिर से अब ऑर्गेनाइजेशन हमारी फिर से अब वापस मार्केट में आ सकती है, बिजनेस शुरू कर सकती है? जिंगियो कहती है हाँ, क्योंकि कुछ लोगों ने, मेरी कुछ लोगों से जान पहचान है जिनसे मैंने बात की, वो लोग अपने हाई लेवल पर थे तो उन्होंने हाई लेवल का एक्शन लिया उन तुम लोगों के लिए, इसलिए अब तुम लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद फिर से राइटर की एंट्री होती है। वो बताना शुरू करता है कि बाद में उस दिन के बाद से मीडिया वालों ने, यहाँ तक कि सभी पुलिस वालों ने एक्शन लेना शुरू किया। फिर तभी एक दिन उनके बारे में पता चल गया कि जो लोग इस ब्यूटी पिल को बेच रहे हैं वो कहाँ से डेवलप कर रहे हैं। वो एक छोटे से गाँव में ये सब कर रहे थे, जिसके कारण बाद में उन्हें पकड़ लिया गया। वो शहरों में इस पिल को डेवलप बेचते हैं, जिनके कारण उनको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है। वो उसे सस्ती कीमत में बड़े अच्छे दाम में खरीद लेते हैं, जिसके कारण उनको बहुत अच्छा मुनाफा होता है। फिर धीरे धीरे ये बात मीडिया को, पुलिस वालों को सबको पता चली, उन्होंने अरेस्ट किया, हायर एक्शन लिया, जिसके कारण अब सब शांत है। फिर राइटर कहता है कि और, और यहाँ तक कि जो, जो लोग ये काम कर रहे थे उन्होंने इस पूरी फेक पिल को हर तरफ मार्केट में लॉन्च कर दिया था बहुत पहले ही, जिसके कारण बहुत से लोग बीमार होने लगे थे। उनका मेन मकसद था ये वोल्टन की कंपनी को नीचे गिराना, और उन्होंने लगभग पास भी हो गए थे। पर लेकिन अब, अब ये, अब ये सब कुछ फिर से शांत हो चुका है, जिसके कारण अब जो फेक पिल थी जो मार्केट में गई थी वो हाथों हाथ वापस ले ली गई है। और ठीक उस दिन के एक हफ्ते के अंदर अंदर उसके बाद चाइना की गवर्नमेंट ने क-, कड़क एक्शन लिया, जिसके कारण वो जो फेक पिल की जो ब्रांचेस थी उनको अपने अंदर ले लिया, कुछ बहुत को तो डिस्ट्रॉय कर दिया, और जो लोग ये काम कर रहे थे सेलर्स को, उन लोगों को, यहाँ तक डेवलपर को, उन लोगों को पकड़ लिया गया। पर अब तक मेन वाले को अब तक पकड़ा नहीं गया, जिसके कारण अब तक अभी भी थोड़ा इन्वेस्टिगेशन चल रही है, बाकी सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा है। फिर हमें सीन कुछ देर बाद का, कुछ दिनों बाद का दिखाया जाता है, जहाँ पे वोल्टन और जिंगी होती है अपने घर पे। वहाँ पे जिंगी कहती है कॉन्ग्रेचुलेशन अब तुम्हारी ब्यूटी पिल पूरी, अब इंडिया, पूरे चाइना में हर तरफ अब धमाल ही मचा देगी, ये ओरिजिनल वाली होगी। उसके बाद अभी वोल्टन कहता है हाँ पर लेकिन ये मत भूलो, तुम मेरी कंपनी की शेयर होल्डर हो तो इसका आधा हक तुम्हें भी जाता है, तुम्हें भी मुबारक हो। और बाय the way मैं तुम्हें बताना चाहता था कि हमारी कंपनी में बहुत सारे बहुत सारे लोग जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं। अभी मेरे आगे का और क्या क्या प्लान है वो तो मैं बाद में बताऊंगा, पर तुम बताओ मुझे क्या करना चाहिए, मुझे उन्हें भर्ती करना चाहिए या नहीं। उसके बाद सिंघी कहती है तो ये तुम पे डिसाइड करता है अब तुम आगे क्या प्लान करते हो, मुझे नहीं पता, कुछ भी करो, पर लेकिन फिर भी जो करो अच्छा करो, और यहाँ तक कि तुम ही सेलर हो तो तुम अब आगे क्या करने वाले हो, पर लेकिन तुम जो भी करते हो उसके लिए मेरी ओयांग, पूरी ओयांग फैमिली तुम्हारे सपोर्ट में है, तुम्हें बिल्कुल भी ऑफेंड नहीं करेगी। फिर वोल्टन कहता है वेल मैंने इस वक्त इन्वेस्ट करने का और सोच रखा है टेन बिलियन का, मैं सोच रहा हूँ एक और नई बिल्डिंग बनाते हैं, वहाँ पे और भी काम करेंगे, मैं तुम्हें उसका स्ट्रक्चर भेज दूंगा, उसका डिज़ाइन तुम्हारे पास भेज दूंगा, वो बाद में तुम देख लेना। उस उसके बाद अभी उसके बाद अभी जिंगू कहती है ठीक है मैं तुमसे वादा करती हूँ, अगर वो मेरे लिए सूटेबल होगा तो मैं तुम्हें उसके लिए आइटम भेज दूंगी, उसके लिए मटेरियल भेज दूंगी, और मैं आशा करती हूँ तुम्हारा ये ऑनर आइडिया काम करे, बहुत ज़्यादा अच्छा हो। और फिर जिंगू कहती है बाय the way तुमने मुझे कहा था कि मेरे ग्रैंडपा आज के दिन उठ जाएंगे, उनकी तबीयत अब एकदम सही, तो वो आज के दिन वेकअप हो जाएंगे, खड़े हो जाएंगे, तो क्या तुम सच में झूठ तो नहीं कह रहे हो, तुम सच कह रहे हो ना। उसके बाद अभी वोल्टन कहता है हाँ मैं तुमसे कह रहा, मैंने तुम्हें कहा ना कि वो आज उठ जाएंगे, तुमने जिस प्रकार से उनका ध्यान रखा है वो इस प्रकार से जल्द से जल्द उठ जाएंगे, मैं तुमसे वादा करता हूँ इसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद अभी वहाँ पे उसके बाद अभी वहाँ पे जिंगू का भाई आ जाता है। वो कहता है कि ये वोल्टन आखिरकार तुम यहाँ कैसे, तुम यहाँ किसने बुलाया, सिक्योरिटी जल्द से जल्द यहाँ और इस कचरे को जल्द से जल्द हमारे घर से बाहर फेंको। उसके बाद वोल्टन कहता है वेल लगता है आज ओयांग फैमिली के अंदर ओयांग फैमिली का पैट्रियार्क मतलब कि उनका लीडर ओल्ड ओयांग वेकअप खड़ा होने वाला है, इसलिए लगता है कुछ लोगों को घबराहट हो रही है मेरे यहाँ होने से। फिर तभी जिंगू कहती है ब्रदर ये मेरा गेस्ट है, तो प्लीज़ तुम इसके साथ इस तरह बदतमीजी से बात मत करो। ये सुन के उसका भाई कहता है गेस्ट या फिर कुछ और, यानी रिलेटिव या फिर तुम्हारा लवर, क्यों है ना, यही बात है ना, मैं समझ सकता हूँ बहना। के बाद उसका भाई कहता है कि अरे हाँ मैं भूल गया था, तुम्हारा वोल्टन का रिलेशनशिप तो लाजवाब है, तुमने वोल्टन ने तो एक साथ एक रात भी गुजारी है और ब्यूटीफुल के दस परसेंट शेयर के लिए तुमने अपनी बॉडी तक तक वोल्टन को बेच दी है, अब तो तुम वोल्टन के साथ एक डेट पे भी जा रही हो, मैं जानता हूँ जहाँ पे भी जाओ, पर लेकिन मैं बता दूँ मेरी ओयांग फैमिली के ऊपर तुमने अगर एक भी लालछन लगाया तो मैं मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और फिर तभी जिंगू आती है और अपने भाई के गाल के ऊपर जोरदार स्लैप मारती है और वो उसे कहती है कि मैंने तुम्हें पहले ही बोला है भाई, पहले ही वार्निंग दी है कि मेरे सामने या फिर मेरे किसी भी दोस्त के सामने बिल्कुल भी नॉनसेंस जैसी बातें करने की तो कोशिश भी मत करना, इस बार तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूँ पर अगली बार मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगी, बड़ी बुरी तरीके से मारूंगी। और ये सुन के उसके भाई को आता है गुस्सा, वो कहता है तू कमीनी, तू बस मेरी बहन है इसलिए मैं चुप बैठा था, पर अब नहीं बैठूंगा, तू कमीनी अब तू मरेगी। और फिर तभी वोल्टन उसके पेट के ऊपर जोरदार लात मारता है और वो उसे कहता है कि साले कमीने, ये भी ओयांग फैमिली की एक मेंबर है, ये यहाँ की इकलौती बेटी है, यंग मिस है और ये तेरी बड़ी बहन है, पर फिर भी अपने देखो सरी अपनी ही बहन को मारने जा रहा है थप्पड़, यकीन नहीं होता, तू जैसा बेकार भाई मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। और ये सुन के उसका भाई कहता है कि तुम दोनों कमीने नालायक हो, तुम दोनों को मेरे ओयांग फैमिली के हाउस में रहने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तुम बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करते, चले जाओ यहाँ से, नहीं तो मैं तुम दोनों को जान से मार डालूंगा। और फिर तभी वहाँ पे ओयांग हाओ आ जाता है, मतलब कि मिस चैंग का लवर वो आ जाता है। वो आते ही कहता है यहाँ आखिरकार हो क्या रहा है, तुम तीनों आखिरकार लड़ क्यों रहे हो। फिर वोल्टन उसे पूरी बात बताता है क्लियर से स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक। उसके बाद वो कहता है और इस बंदे ने तुम्हारी बहन की, मतलब कि अपनी ही बहन की ओयांग जिंगयू की बेइज्जती की, उसके बाद इसे स्लैप मारने की कोशिश की। अब तुम बताओ आखिरकार इस जैसे बंदे के साथ क्या किया जाए। अगर तुम भी इसका साथ देने की कोशिश करते हो, इसके सपोर्ट में आते हो, तो इसका मतलब तुम भी मेरे अगेंस्ट में हो, फिर मुझे मत रोकना तुम्हारे साथ जो कुछ भी होगा। और फिर तभी ओयांग हाउ उसके कहता है अपने भाई से, क्या ये दोनों सच कह रहे हैं, क्या तुमने सच में जिंगयू के साथ ये सब कुछ करने की कोशिश की? वो कहता है हाँ भाई, क्योंकि ये दोनों हमारे घर में बस एक कचरे के सिवाय वो कुछ नहीं, ये लड़की तो सबसे बड़ी कचरा है, इसने तो हमारे घर की इज्जत तक तक उछाल दी। मैं बस इन दोनों कचरों को हमारे घर से बाहर निकाला था। भाई जल्द से जल्द सिक्योरिटी गार्ड को बुलाओ और इन दोनों को धक्के मार के घर से बाहर बुल-, बाहर फेंक फेंकवा दो। ये सुन के ओयांग हाओ को भी आ जाता है गुस्सा, वो अपने भाई के गाल के ऊपर रैप्टा खिंचा के मारता है और फिर वो कहता है तेरी हिम्मत कैसे हुई आखिरकार अपनी बहन को मारने की और उसके अगेंस्ट में इस तरह बोलने की, तू सच में उसका भाई होना डिजर्व नहीं करता। और इसी के साथ ये एपिसोड नहीं खत्म होता है। दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, नहीं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर लीजिएगा, मैं वहाँ पे भी आपको रिप्लाई देता रहूँगा। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।